खबर भरतपुर के रुदावल से है जहां गंदे पानी की निकासी को लेकर दो पक्षों में खूनी संखर्श हो गया इस विवाद में लाठी डंडा चलने और पत्राव होने से दोनों पक्षों के 11 महिला सहेत आठ लोग घायल हो गये घालो को अपचार के लिए C.H.C. में भरती करा आ गया जिसमें से एक व्यक्ति की हालत गंभीर होने पर उसे जिला चिकित साले रहफर कर दिया गया चहां अपचार के दौरान उसकी मौत हो गई पुलिस ने घटा सल का जायजा लेकर आरोपियों की तलाश शुरू करती है